Good morning, this is pappu kumar singh and welcome you to my YouTube channel basic concept of mathematics. बच्चों चलो शुरू करते हैं अपने क्लास। देखो क्वेश्चन दिया हुआ है, choose the correct option and justify your choice. हमें ऑप्शन दिए हुए हैं, उसमें से सही ऑप्शन कौन है उसको चुनना है और बतलाना है। तो बच्चों क्वेश्चन दिया हुआ है two tan thirty upon one plus tan square thirty equal to what, sine sixty, cos sixty, tan sixty and sine thirty. दिए हुए ऑप्शन में कौन ऑप्शन सही है ये हमें बताना है। तो चलो इसको सोल्व करते हैं। तो देखो solution, two tan thirty upon one plus tan square thirty. अगर हम इसको इसके वैल्यू से सब्सटीट्यूट करें तो क्या हो जाएगा, देखो two into tan thirty equal to क्या होता है बच्चों बोलो, वन अपॉन रूट थ्री। तो लिखो one upon root three. Denominator में one plus tan square thirty है तो हम लिखेंगे one plus one upon root three का स्क्वायर, क्योंकि डिनोमिनेटर में टेन स्क्वायर थर्टी है। चलो आगे देखो, two into one upon root three, तो ये क्या हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री, और डिनोमिनेटर में वन प्लस वन अपॉन थ्री हो जाएगा, क्योंकि वन अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो वन अपॉन थ्री आएगा। आगे देखो two upon root three upon one plus one upon three, तो जब एलसीएम लोगे डिनोमिनेटर्स का तो थ्री आएगा, तो ये हो जाएगा थ्री प्लस वन अपॉन थ्री। आगे बढ़ो तो ये हो जाएगा two upon root three upon four upon three. Very good. अब देखो जो फर्स्ट न्यूमिनेटर का जो डिनोमिनेटर है वह नीचे चला आएगा और जो सेकेंड फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर है वह ऊपर के फ्रैक्शन में चला जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two upon root three into four, और थ्री जो है डिनोमिनेटर में वह ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा टू इंटू थ्री। चलो जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल करो, तो देखो इसको यहां पे लिख लेते हैं two into three upon root three into four. तो टू से फोर कैंसिल टू टाइम्स में, और रूट थ्री से थ्री कैंसिल, तो क्या आया रूट थ्री अपॉन टू आया। तो अब बच्चों जब हमने इसको इवेल्युएट किया तो आंसर आया रूट थ्री अपॉन टू। तो देखो कि दिए हुए ऑप्शन में किसका value root three upon two होता है, तो साइन सिक्सटी का value root three upon two होता है, तो सही ऑप्शन ए है।
कोस सिक्सटी की बात करूं तो कोस सिक्सटी का वैल्यू होता है वन अपॉन टू, तो ये गलत हो गया। टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है रूट थ्री, तो यह ऑप्शन भी गलत है। और साइन थर्टी का वैल्यू होता है वन अपॉन टू, तो यह भी गलत है। तो हमारा सही ऑप्शन ए है। चलो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है one minus tan square forty five upon one plus tan square forty five equal to what. हमें ऑप्शन दिए हुए हैं A tan ninety, B one, C sine forty five and D zero. कौन सा ऑप्शन सही है ये हमें निकालना है। तो पहले हम इसको सोल्व कर लेते हैं। देखो सॉल्यूशन में one minus tan square forty five upon one plus tan square forty five लिखो। अब देखो कि हम टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे तो वन माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि tan forty five equal to one होता है, और डिनोमिनेटर में वन प्लस वन का स्क्वायर हो जाएगा। देखो आगे वन माइनस वन हो जाएगा और नीचे वन प्लस वन हो जाएगा। आगे इसको करोगे तो वन माइनस वन जीरो और डिनोमिनेटर में टू, तो जब जीरो को टू से डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो। अगर बच्चों आंसर जीरो है तो देखो कि दिए हो ऑप्शन में किसका वैल्यू जीरो के बराबर होता है। तो ए है tan ninety, tan ninety not defined होता है, क्योंकि पहले भी हम वीडियो में बतलाए हैं कि टेन नाइन्टी का वैल्यू निकालना है तो साइन नाइन्टी को कोस नाइन्टी से डिवाइड कर दो, जो आंसर आएगा वही टेन नाइन्टी का वैल्यू होगा। तो साइन नाइन्टी का वैल्यू वन होता है। देखो इसको समझा दे रहा हूं, tan ninety equal to sine ninety upon cos ninety. जब हम साइन नाइन्टी को कोस नाइन्टी से डिवाइड करेंगे तो टेन नाइन्टी के बराबर आ जाएगा। तो देखो कि टेन नाइन्टी इक्वल टू क्या आ जाएगा, साइन नाइन्टी का वैल्यू वन होता है और कोस नाइन्टी का वैल्यू जीरो होता है। तो बच्चों हम जानते हैं कि we know that, we know that one upon zero not define है, नॉट डिफाइंड। तो मेरा ऑप्शन नंबर ए गलत है, बी वन दिया हुआ है यह भी गलत है, साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन अपॉन रूट टू होता है तो यह भी गलत है, और हमारा सही आंसर डी है। बच्चों अलग क्वेश्चन दिया हुआ है sine two A equal to sine A is true when A equal to zero, thirty, forty five and sixty. हमें बतलाना है कि ए का वैल्यू क्या होगा दिए हुए ऑप्शन में से जब sine two A two sine A के बराबर होगा। तो देखो when A equal to When a equal to zero degree तब क्या हो जाएगा, साइन टू ए और राइट हैंड साइड में हो जाएगा टू साइन ए। तो जब हम साइन टू ए में ए इक्वल टू जीरो सब्सटीट्यूट करेंगे तो क्या आ जाएगा, साइन टू इंटू जीरो और ये हो जाएगा टू साइन जीरो डिग्री। अब देखो बच्चों, जब साइन जीरो डिग्री को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, साइन जीरो साइन जीरो डिग्री, और राइट हैंड साइड में क्या हो जाएगा, साइन जीरो डिग्री का वैल्यू कितना होता है, साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है, तो ये हो जाएगा टू इंटू जीरो। अब देखो साइन जीरो का वैल्यू कितना होता है, तो साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है, राइट हैंड साइड में टू इंटू जीरो क्या होता है, जीरो होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा सही ऑप्शन है, बाकी के ऑप्शन गलत होंगे। देखो कैसे, इसको बतला दे रहा हूं। When a equal to thirty degree रखते हैं तब क्या आएगा, देखो when a equal to thirty degree तो ये हो जाएगा साइन टू ए और राइट साइड में two sine A, sine two into thirty करोगे और राइट हैंड साइड में टू इंटू साइन थर्टी करोगे। देखो तो साइन सिक्सटी बन गया लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में हो जाएगा टू इंटू साइन थर्टी का वैल्यू जो होता है वन अपॉइंट टू, तो two two cancel. Sine sixty equal to कितना होता है, root three upon two, left hand side में रूट थ्री अपॉन टू आया और राइट हैंड साइड में वन आया, तो ये दोनों इक्वल हैं क्या, ये दोनों इक्वल नहीं है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। चलो आप सी ऑप्शन को मिलाते हैं। When, when a equal to forty five degree, तो लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, साइन टू ए और राइट साइड में टू साइन ए। तो देखो साइन टू इंटू फोर्टी फाइव और राइट साइड में टू इंटू साइन फोर्टी फाइव करोगे, साइन टू इंटू फोर्टी फाइव तो ये हो गया साइन नाइन्टी और राइट साइड में हो जाएगा two into one upon root two, क्योंकि साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन अपॉन रूट टू होता है। जब सोल्व करोगे तो रूट टू से टू कैंसिल और ये बन जाएगा रूट टू, और साइन नाइन्टी का वैल्यू कितना होता है वन, तो लेफ्ट साइड में आया वन और राइट साइड में आया रूट टू, जो कि इक्वल नहीं है। Left hand side is not equal to right hand side, तो हमारा ये ऑप्शन भी गलत है।
इसी प्रकार से जब आप 60 डिग्री को a equal to substitute करोगे तो पाओगे कि left hand side is not equal to right hand side and a equal to 0 degree is the right option. चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखो अगला क्वेश्चन है two tan thirty upon one minus tan square thirty equal to what. Option है A cos sixty degree, B sine sixty degree, C tan sixty degree and sine thirty degree. तो चलो हम दिए हुए क्वेश्चन में tan थर्टी की वैल्यू को सब्सटीट्यूट करते हैं और सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन में लिखेंगे बच्चों, डायरेक्ट लिख रहे हैं two into tan thirty, tan thirty का value one upon root three होता है तो लिख दो one upon root three. Denominator में one minus one upon root three का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में one minus tan square thirty है तो टेन थर्टी का value one upon root three का स्क्वायर कर दिए। आगे सोल्व करेंगे तो क्या बन जाएगा टू अपॉन रूट थ्री और डिनोमिनेटर में हो जाएगा one minus one upon three. जब इसको सोल्व करोगे तो क्या हो जाएगा two upon root three divided by three minus one upon three. आगे इसको सोल्व करोगे तो ये हो जाएगा two upon root three divided by two upon three. ठीक है, आगे इसको सोल्व करो तो two upon root three into two हो जाएगा और थ्री न्यूमिनेटर से इंटू करेगा। नीचे का डिनोमिनेटर पहले वाले फ्रैक्शन के न्यूमिनेटर को मल्टीप्लाई करेगा और फर्स्ट फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर है वह नीचे वाले डिवाइजर में जो फ्रैक्शन है उसके न्यूमिनेटर को मल्टीप्लाई करेगा। तो ये बन गया two into root three upon root three into two. तो जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल करो, टू से two cancel, root three root three को कैंसिल कर दिया तो फाइनल आंसर क्या आया रूट थ्री अपॉन वन, जो रूट थ्री के बराबर ही तो है। तो अब देखो कि दिए हुए ऑप्शन में किसका वैल्यू रूट थ्री होता है। कोस सिक्सटी का वैल्यू वन अपॉन टू होता है तो ये गलत है। साइन सिक्सटी का value root three upon two होता है तो यह ऑप्शन भी गलत है। टेन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री होता है तो हमारा आंसर सोल्व करने पर रूट थ्री आया है तो टेन सी सही है। साइन थर्टी का value one upon two half होता है तो यह भी गलत है, तो हमारा सही ऑप्शन सी है। उम्मीद करता हूं कि यह कुछ समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन दिया हुआ है if tan A plus B equal to root three and tan A minus B equal to one upon root three और A plus B is greater than zero degree और A plus B is equal to और लेस देन 90 डिग्री। ए बी से बड़ा है तो हमें बतलाना है कि ए और बी कितना है। तो बच्चों देखो, सॉल्यूशन में लिखेंगे tan A plus B equal to root three degree और tan A minus B equal to one upon root three degree. Very good. तो बच्चों देखो तो हम tan A plus B equal to इसको tan A plus B equal to tan sixty degree लिखते हैं, क्योंकि tan sixty equal to root three होता है। और सेकेंड इक्वेशन में tan A minus B equal to tan thirty degree because tan thirty degree equal to one upon root three होता है। तो बच्चों देखो तो हम जानते हैं कि tan sixty degree equal to root three होता है, तो हम रूट थ्री के जगह पे tan सिक्सटी डिग्री को सब्सटीट्यूट कर दिए और one upon root three equal to tan thirty degree होता है, तो वन अपॉन रूट थ्री के जगह पे हम tan थर्टी डिग्री को सब्सटीट्यूट कर दिए। वेरी गुड, बात समझ में आ गई। अब देखो दोनों इक्वेशन में लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में tan कैंसिल हो जाएगा, tan कैंसिल। सेकेंड इक्वेशन में भी tan लेफ्ट साइड से और राइट हैंड साइड से कैंसिल। क्या बचा देखो, अब बच गया इक्वेशन नंबर वन में A plus B equal to sixty degree and A minus B equal to thirty degree. Tan eliminate हो गया। तो देखो कि A plus B equal to sixty degree and A minus B equal to thirty degree. अब इसको जोड़ दो, ऑन एडिंग we get, जब हम ऐड करेंगे तो क्या आता है, plus B minus B cancel, A plus A two A, और राइट हैंड साइड में 60 डिग्री प्लस 30 डिग्री, तो ये हो गया आपका 90 डिग्री। देखो बच्चों 2 कैंसल और 45 से टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो 90 आएगा, तो टू कैंसिल हो गया और 90 बन गया 45 डिग्री। बच्चों देखो कि a इक्वल टू आया, a equal to 45 degree, very good. अब now a plus b equal to 60 degree है, तो हम a की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हैं यहाँ, तो क्या हो जाएगा ये 45 degree plus b equal to 60 degree, b equal to हो जाएगा 60 डिग्री माइनस 45 डिग्री, घट करके आया 15 degree. So A equal to 45 degree and B equal to 15 degree. This is the answer of the given question. बच्चों उम्मीद करता हूं कि यह क्वेश्चन आप लोगों को बढ़िया से समझ में आ गया होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में।